नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज मुद्दा थोड़ा बड़ा है और मुद्दा क्या, एक मुद्दा नहीं है, सम्मान है। और जब सम्मान की बात आती है तो हमेशा से भारत के हर नागरिक का जो स्वर है वो ज्वलंत हो जाता है। इसलिए आज हमारा स्वर भी ज्वलंत रहा, इसलिए मैंने आपसे शुरुआत की बड़े तेज अंदाज में की, क्योंकि आज हमारे जो मुद्दा चर्चा का विषय है वो भारतीय ध्वज तिरंगा है। वो भारतीय ध्वज तिरंगा जो देश की आन बान शान का प्रतीक है, वो भारतीय ध्वज जो देश के गर्व का प्रतीक है, वो भारतीय ध्वज जो देश के गौरव का प्रतीक है, वो भारतीय ध्वज जो देश की अस्मिता का प्रतीक है, वो भारतीय ध्वज जो देश में बलिदान, शांति, संपन्नता और साथ ही साथ संस्कृति का प्रतीक है। क्योंकि ध्वज किसी भी देश का होता है वो उसका गौरव होता है और हमारे लिए तिरंगा भी हमारा गौरव ही है। क्योंकि जब तिरंगे की बात आती है तो चाहे वो किसी भी धर्म जाति का हो, किसी भी व्यवसाय का हो, किसी भी पार्टी का हो, किसी भी राजनीतिक दल का हो, किसी भी व्यवस्था से हो, उसका सिर तिरंगे के स्थान में जरूर झुकता है। जब तिरंगा सामने लहराता है तो एक अलग सी अनुभूति होती है। वो अनुभूति मन को प्रसन्नित भी करती है और साथ ही साथ मन में उत्साह की एक तरंगे जो होती हैं वो लहर लेने लगती हैं। तिरंगा का विषय है वो इसलिए जरूरी है क्योंकि 22 जुलाई 1947 को तिरंगे को अपनाया गया था और अपनाने के बाद जब देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लाल किले की प्राचीर से पहली बार राष्ट्रीय ध्वज लहराया था, तो वो दृश्य, वो समय और वो शाम कुछ अलग ही थी। और उस शाम के बाद अब 75 साल हो चुके हैं और हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं और जिसके तहत देश भर में कार्यक्रम किए जा रहे हैं। कार्यक्रम इसलिए जरूरी है क्योंकि जो नागरिकों के अंदर भी तिरंगे के प्रति सम्मान आए, पुराना बलिदान याद करे कि हमने कितने बलिदानों के बाद, कितनी समस्याओं के बाद, कितना अथक परिश्रम के बाद, कितनी चुनौतियों के बाद आज़ादी पाई थी। और जो तिरंगा है वो हमको हमारे आज़ादी के क्षण को दिखाता रहता है। और जो तिरंगा है वो ये बताता है कि हाँ, मैं आपका राष्ट्रीय ध्वज हूं और मेरा सम्मान होना चाहिए और हमेशा से हर नागरिक राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करता रहा है।
जिसके तहत अब एक नई व्यवस्था लागू अभियान चलाया जा रहा है, व्यवस्था नहीं बोलेंगे, एक अभियान चलाया जा रहा है जिसके तहत देश भर के घरों में आगामी 15 अगस्त से दो दिन पहले यानी 13 से 15 अगस्त तक तिरंगा लहराया जाएगा। और इस अभियान का नाम है हर घर तिरंगा अभियान। आमतौर पर लोग कहते हैं कि भाई तिरंगा अभियान है और क्यों लोग तिरंगा लहराएंगे, तो मैं आपको बता दूं कि हमारा देश आज भी जब देश की सुरक्षा की बात आती है, जब देश की व्यवस्था की बात आती है, जब देश में महामारी की बात आती है और साथ में देश, देश की अस्मिता की बात आती है और जब बात तिरंगे की आती है तो हर आदमी अपने आप को प्रफुल्लित रूप से सारे जाति धर्म संप्रदाय राजनीति से हटकर अपने तिरंगा को सम्मान देता है। और इसीलिए सरकार ने ये अभियान की शुरुआत की है और कहा है कि देश भर में 13 से 15 अगस्त तक हम राष्ट्रीय ध्वज लहराएंगे, घर घर तिरंगा, हर घर तिरंगा अभियान ये रहेगा। क्योंकि जब देश की बात आती है तो हम एकजुट होते हैं। मैं आपको बता दूं कि कोरोना महामारी के समय भी आपको याद होगा कि देश में लोगों का उत्साह बढ़ाने के लिए लोगों, जो लोग बिल्कुल अपने यहाँ सोच रहे थे किस तरह हम इस वैश्विक महामारी से बचेंगे, और लोगों में उत्साह और लोगों में सचेत और लोगों में एक प्रकार से चेतना जगाने के लिए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घंटे थाली तक बजवाई थी, दीपक तक जलवाए थे। ना दीपक जलाने से कोरोना जाता है, ना थाली बजाने से कोरोना जाता है, पर एक जो मूल्यांकन होता है हर चीज का, वो मूल्यांकन ये था कि लोग सचेत हों, लोग समझें, एकजुटता दिखाएं, और जब एकजुटता दिखाएंगे तो वो इस वैश्विक बीमारी से लड़ सकेंगे। और जब भी इस तरह का कोई बात कही गई तो देश के लोगों ने एक अच्छी प्रजा होने के नाते, एक विवेक से पूर्ण प्रजा होने के नाते कि अनुरूप ही देश के प्रधानमंत्री यानी देश के राजा की बात को स्वीकार करते हुए थाली और घंटे भी बजाए और साथ ही साथ दीपक भी जलाए। क्योंकि यहाँ पर कोई वैज्ञानिक पद्धति नहीं थी, यहाँ पर लोगों को एकजुट करने का प्रयास था और लोगों को यहाँ पर सचेत करने का प्रयास था। और जो लोग लॉकडाउन के अंदेशे से भयभीत थे, जो लोग सोचते थे कि हम कैसे इस बीमारी से बचेंगे, जो लोग ये सोचते थे कैसे हमारा आर्थिक चीजें सुधरेंगी, और लोगों में उत्साह जगाना भी जरूरी था और ये काम किया गया। अब एक नया अभियान शुरू किया जा रहा है और जिसके तहत अपील की जा रही है कि हर घर तिरंगा अभियान हो और तेरह से पंद्रह अगस्त तक देश के प्रत्येक घर में तिरंगा लहराया जाए, जिससे लोग अपने राष्ट्रीय ध्वज के प्रति सम्मान को समझें और साथ ही साथ उस सम्मान को समझते हुए कुछ ऐसी चीज भी समझें कि जो उनको समझाए कि हाँ, हमने ये आज़ादी ऐसे ही नहीं पाई है, हमने ये आज़ादी बहुत मेहनत के बाद पाई है, हमने ये आज़ादी दशकों संघर्ष के बाद पाई है, हमने ये आज़ादी बलिदानों के बाद पाई है, हमने ये आज़ादी जाने कितना लहू बह गया उसके बाद पाई है और हमने ये आज़ादी अपनी शर्तों पर पाई है। सबसे बड़ी बात, क्योंकि ब्रिटिश हुकूमत को मजबूर किया गया कि अब आपको भारत छोड़ना ही पड़ेगा और हमने ये आज़ादी मांगी नहीं है, हमने ये आज़ादी छीनी है। और जब इस तरह की अथक प्रयास के बाद कोई चीज़ संपन्न होती है तो उसका अलग ही मज़ा होता है और उस मज़े का, उस उत्साह का जो समय होता है वो उसका व्याख्या करना अपने आप में बड़ा कठिन होता है निश्चित रूप से। अगर राष्ट्रीय ध्वज के इतिहास की बात करें तो मैंने आपको बताया कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था और आंध्र प्रदेश के पिंगली वेंकैया ने इस राष्ट्रीय ध्वज का निर्माण किया था। उनकी परिकल्पना थी, उन्हीं का द्वारा निर्माण किया गया था। हालांकि उसके पहले जो राष्ट्रीय ध्वज के बीच में अशोक चिन्ह होता है वो नहीं होता था, पहले चरखा होता था। उसके बाद फिर कुछ समय बाद राष्ट्रीय ध्वज में अशोक चक्र का चिन्ह दिया गया। और जो तिरंगा इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर तीन रंग हैं, हालांकि रंग इसमें चार हैं पर मुख्य तीन रंग बोलेंगे। पहला रंग केसरिया, दूसरा सफेद और तीसरा हरा। केसरिया बलिदान का प्रतीक, सफेद शांति का प्रतीक और हरा संपन्नता हरियाली का प्रतीक। तो अशोक चक्र, चौबीस तीलियां और चौबीस तीले का अर्थ लगातार समय के साथ चलते रहो। और जो परिकल्पना थी पिंगली वेंकैया की बहुत सही थी, समय के साथ चलता रहो। और जो अशोक चक्र है नीले रंग का होता है, इसे मैं आपको बताया कि तिरंगा तीन कलर का होता है, पर तिरंगे में जो रंग होते हैं वो चार होते हैं। और तमाम तरह की तिरंगे को लेके नियम भी हैं। कोड ऑफ फ्लैग यानी भारतीय ध्वज संहिता ये लाई, लाई गई और इस ध्वज संहिता लाने के बाद तमाम तरह के जो है वो चेंजमेंट किए गए।
पहले जो भारतीय ध्वज संहिता नहीं थी, सन 2002 में ध्वज संहिता बनाई गई और ध्वज संहिता के माध्यम से बताया गया कि हमको तिरंगे को किस तरह फहराना है, हमको किस समय तिरंगा झुकाना है, हमको रात में तिरंगा नहीं फहराना है, और अगर तिरंगा रात में फहरेगा तो कहाँ फहरेगा, तिरंगे का मुंह किस तरफ होना चाहिए, तिरंगे का झुकाव किस तरफ होना चाहिए, तिरंगे के सामने हमको किस तरह खड़ा होना है, और तिरंगे की अगर शान से आप कोई खता करेंगे या कोई गलती करेंगे तो उसके लिए भी नियम कायदे बनाए गए हैं, उस पर तीन साल की अधिकतम सजा भी रखी गई है। ये भारतीय ध्वज संहिता जो सन दो हज़ार दो में बनाई गई थी। पहले आप ध्वज को अपने आवास पर, अपने कार्यालय पर नहीं लहरा सकते थे, ये कोई आदेश नहीं था और ना इसके लिए कोई अनुमति थी। पर सन 2002 में जब दिसंबर में कुछ परिवर्तन हुआ, उसके बाद 26 जनवरी से अगले साल से ये व्यवस्था दी गई और अनुमति दी गई कि आप अपने गौरव, अपने शान, अपने आन बान शान के प्रतीक को अपने घर पर और अपने कार्यालय पर भी लहरा सकते हैं। हालांकि इसके कुछ नियम कायदे हैं कि शाम के समय तिरंगा नीचे होना चाहिए और, और जो ऐतिहासिक इमारतें हैं और जो कार्यालय हैं उन पर तिरंगा नीचे नहीं होता, उन पर तिरंगा लहराता रहता है। कुछ नियम कायदे हैं। और अगर तिरंगे की हम बात करें तो गौरव का प्रतीक है और गौरव के प्रतीक को भी कुछ लोग वाहन पर भी लगाते हैं। तो आपको बता दूं कि वाहन पर लगाने की अनुमति कुछ चुनिंदा लोगों को ही प्राप्त है, चाहे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, विधायक, मंत्री और बड़े अधिकारी, चाहे वो नौसेना से हो, चाहे थल सेना से हो, चाहे वायुसेना से हो, इन लोगों के लिए वो तिरंगा आप अपने वाहन पर ला सकते हैं। पर हालांकि आज राष्ट्र प्रेम में ओतप्रोत होकर हम लोग भी अपने पंद्रह अगस्त जब मनाते हैं, छब्बीस जनवरी जब मनाते हैं, तो अपनी गाड़ी पर भी तिरंगा लगा के फहराते हैं और दौड़ते हैं, चलाते हैं। पर साथ साथ हम ये भी भूल जाते हैं कि अगर राष्ट्रध्वज को हम लगा रहे हैं, उसका सम्मान कर रहे हैं, उसको हृदय से लगाए हुए हैं, तो उसका अपमान ना हो। कई बार देखते हैं कि तिरंगा गिर जाता है, लोग उठाते तक नहीं है। हालांकि ऐसा कम देखा जाता है, पर चूंकि कई बार ऐसा हुआ, इसलिए अगर आप तिरंगे का सम्मान कर रहे हैं, उसको अपनी गाड़ी पर लगा रहे हैं, उसको उसके साथ अपना राष्ट्र प्रेम दिखा रहे हैं, तो आपकी जिम्मेदारी भी है कि उसके प्रति सम्मान भी दिखाएं और सम्मान दिखाते हुए आपको तिरंगे का सम्मान करना है। अगर अपनी गाड़ी में लगा भी लिए है पंद्रह अगस्त के दिन और राष्ट्र प्रेम से ओतप्रोत आप चल भी रहे हैं, तब भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि ऐसा ना करें। अगर करते भी हैं तो तिरंगे का पूरा सम्मान हो, तिरंगे का झुकाव गलत ना हो, तिरंगा ज़मीन में ना गिर पाए, क्योंकि ज़मीन पर तिरंगा नहीं छूना चाहिए। ये व्यवस्था की गई है और ये नियम कायदे बनाए गए हैं कि तिरंगा ज़मीन पर नहीं होना चाहिए, छूना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर मैंने आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो हर घर तिरंगा अभियान है, ये सरकार की पहल अमृत महोत्सव पर की जा रही है। अमृत महोत्सव यानी हम पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे, पूरे हो जाएंगे पचहत्तर साल, और पचहत्तर साल पूरे होने की खुशी में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। और अमृत महोत्सव के तहत देश भर में कार्यक्रम कराए जा रहे हैं। ये कार्यक्रम केवल हर घर तिरंगा अभियान को लेकर नहीं है, इसके पहले भी तमाम तरह से देश भर में अमृत महोत्सव के तहत कार्यक्रम कराए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में तमाम तरह के कार्यक्रम कराए गए हैं, तमाम तरह की समिट कराई जा रही है। और इसका ही उद्देश्य ये है कि हम इस पचहत्तरवें अमृत महोत्सव को समझें कि महोत्सव क्या है। ये हमारे देश के पचहत्तर साल का इतिहास पूरा हो रहा है। हमने आज से पचहत्तर पहले, पचहत्तर साल पहले गुलामी की जंजीरों को तोड़ा था और इस गुलामी को जंजीर को तोड़कर जब हम आज़ाद हुए थे उसके पचहत्तर साल दो हज़ार बाईस में पूरे हो रहे हैं, जिसके तहत हम लोग आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। और इसी के तहत ही सरकार ने फैसला किया है कि हम अभियान चलाएंगे और प्रत्येक नागरिक से कहेंगे प्रत्येक घर में कम से कम एक राष्ट्रीय ध्वज जरूर लगाएं, लगाएं, अपना प्रेम दिखाएं, राष्ट्र प्रेम दिखाएं और दिखाएं कि हाँ, अगर भारतीय तिरंगा हमारा गौरव है तो वो गौरव हमारे घर पर भी रहेगा, उस पर हम घर पर भी लहराएंगे। और ऐसी एकजुटता दिखाना अपने आप में एक अच्छा संकेत होता है, क्योंकि जब जब देश एकजुट होता है, जब जब देश में राष्ट्र प्रेम जगाया जाता है, जब जब देश में एक अलग जगाई जाती है एक साथ होने की, एकता दिखाने की, तो ऐसे जो अभियान होते हैं वो निश्चित रूप से इन उद्देश्य को पूरा करते हैं। पिंगली वेंकैया ने भारतीय ध्वज तिरंगा बनाया, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया, पर जो तेरह से पंद्रह अगस्त आगामी आने वाला है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि उन राष्ट्रभक्तों के प्रति हमारा सम्मान ही उस राष्ट्रध्वज को लहराना होगा। अगर हम जानते हैं, अगर हम मानते हैं कि वास्तव में हमारे लिए हमारे बलिदानियों, स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपनी जान दी, अपना बड़े बड़ा यानी सजाएं भुगती उसके चक्कर में, उसके कारण, और कितना संघर्ष किया, जेलों में रहे, सब कुछ किया, पर तिरंगे की आन बान शान पर कोई आंच नहीं आने दी। और जब तिरंगा लहराएगा तो एक मन में जो है उद्देश्य जो है वो राष्ट्र प्रेम और स्वतंत्रता प्रतीकों के लिए सम्मान भी जगेगा, क्योंकि यहाँ पर जब सम्मान जागता है तो भारत ऐसा देश है वो सम्मान के लिए ही जीता है। और जो राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान है वो भारत ही नहीं, सभी देशों में सभी नागरिकों का अपने देश के प्रति सम्मान होता है। कि आप देखेंगे बड़ी कोई भी प्रतियोगिता होती है, चाहे ओलंपिक हो, चाहे कॉमनवेल्थ हो, चाहे एशियाई गेम हो, जब भी कोई खिलाड़ी सर्वोच्च आता है तो उस, उसे देश का, उस देश का तिरंगा लहरा, उस देश का राष्ट्रीय ध्वज लहराया जाता है। हमारे देश का अगर हम सर्वोच्च चाहते हैं तो हमारे देश का तिरंगा लहराया जाता है, उस देश का नेशनल एंथम यानी उस देश का राष्ट्रगान गाया जाता है, थीम बजाई जाती है। तो ये ये बात स्पष्ट करती है कि लोग खिलाड़ियों में भी ये चीज़ समझें, उनको भी जोश आता है, उनको भी लगता है कि हाँ तिरंगा हमारा प्रतीक है। और जब कोई बड़ा राष्ट्र खेल होता है, खेल महाकुंभ होता है, उसमें भी आपने देखा होगा कि जब हमारे जो खिलाड़ी हैं, जब वो ओपनिंग सेरेमनी में शुरुआत करते हैं तो वो भी अपने हाथ में भारतीय तिरंगा पकड़े हुए और पूरे स्टेडियम की पड़ताल करते हैं और दिखाते हैं कि भारतीय दल है जो कि इस खेल प्रतिस्पर्धा में भाग लेने के लिए आया है। और ये अपने आप में एक बड़ा गौरव होता है, अपने आप में बड़ा संकेत होता है, क्योंकि जब हमारे देश का सम्मान होता है, हमारा देश जब किसी भी खेल महाकुंभ की प्रतियोगिता में, प्रतिस्पर्धा में अव्वल आता है, तो जो अनुभूति होती है वो अलग होती है। तो यहाँ पर जो अभियान है वो बहुत बेहतर है और इस हर घर तिरंगा अभियान के तहत मैं तो यही चाहता हूँ कि देश का प्रत्येक नागरिक, देश का प्रत्येक घर पर तिरंगा लहराया जाए। उस दिन जाति, धर्म, संप्रदाय, राजनीति को भूलकर हम भारतवासी हैं, हम एक ही चीज याद रखेंगे, हम भारतीय हैं और भारतीय होने के पीछे कोई धर्म और कोई मजहब नहीं होता, क्योंकि जो भारतीय शब्द है वो अपने आप में परिपूर्ण शब्द है। और जब हमको भारतीय कोई कहला-, कहलाता है तो निश्चित रूप से हमें एक अलग ही संतोष और अलग ही उत्साह जागता है। तो एक भारतीय होने के नाते हमको इस अभियान में सम्मिलित भी होना है और देश के जो उन बलिदानी शहीदों के लिए अपना प्रेम भी दिखाना, राष्ट्र प्रेम दिखाना है और ये बताना है कि हम सब तब भी एक थे, हम आज भी एक हैं और हमेशा देश के राष्ट्र गौरव और देश के सम्मान के प्रति अपनी जो सम्मान है वो प्रकट करते रहेंगे। अभियान बहुत बेहतर है और इस तरह के अभियान हमेशा चलते रहना चाहिए, क्योंकि इन अभियान के चलाने से देश एकता के सूत्र में पिरोता है और जब एकता के सूत्र, सूत्र कोई देश पिरोया जाता है, ज-, नागरिक पिरोए जाते हैं, संस्कृति पिरोई जाती है, तो निश्चित रूप से ही जो देश है वो लगातार विकास करता है। और भारत जब, जब विश्वगुरु बनने की तरफ अग्रसर है, उसमें इस तरह के अभियान निश्चित रूप से बहुत बड़ी कड़ी साबित होंगे। तो देश की आन बान शान, तिरंगे को सलाम, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।